Hello everyone, welcome to ExamIQ. Exam IQ की इस वीडियो में Jharkhandpolice उत्पाद सिपाही और विशेष शाखा से संबंधित एक मॉडल सेट देख रहे हैं। ये नौवां मॉडल सेट है, उससे पहले आठ मॉडल सेट अपलोड हो चुके हैं जो आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इसमें झारखंड जीके और नेशनल और इंटरनेशनल जीके और करंट अफेयर झारखंड और इंटरनेशनल करंट अफेयर कवर किए गए हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखें और इसका लाभ उठाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये नौवां सेट है। तो पहला सवाल है, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? तो प्रसिद्ध गायत्री मंत्र ऋग्वेद से लिया गया है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गायत्री मंत्र ऋग्वेद से लिया गया है। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं, निम्नलिखित में से विद्या की सबसे पुरानी पीठ कौन सी है? तो विद्या की सबसे पुरानी पीठ कौन सी है? तक्षशिला तक्षशिला हो जाएगा। तो सही आंसर ऑप्शन ए तक्षशिला विद्या की सबसे पुरानी पीठ है। तो सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी तक्षशिला बोले तो। तीसरा सवाल है, हल्दी घाटी की लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? तो हल्दी घाटी की लड़ाई अकबर और महाराणा प्रताप के बीच लड़ी गई थी। तो सही आंसर है ऑप्शन सी, अकबर और महाराणा प्रताप के बीच हल्दी घाटी की लड़ाई हुआ था, जिसमें अकबर की विजय और महाराणा प्रताप की हार हुई थी। लेकिन ये लड़ाई महाराणा प्रताप में ने बड़ी बहादुरी से लड़ा था। तीसरा सवाल देखते हैं, तिरंगे को राष्ट्र ध्वज के रूप में किस अधिवेशन में स्वीकार किया गया? तो तिरंगे को राष्ट्र ध्वज के रूप में किस अधिवेशन में स्वीकार किया गया? तो सही आंसर ऑप्शन ए, कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में तिरंगे को राष्ट्र ध्वज के रूप में स्वीकार किया गया। तो तिरंग लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, लाहौर के रावी नदी के किनारे। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? और एक बहुत से एग्जाम में पूछा गया था, तो ये अध्यक्षता की गई थी जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। तो लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी। और इस अधिवेशन में राष्ट्र ध्वज के रूप में तिरंगा को चुना गया और पहली बार स्वाधीनता दिवस मनाया गया। तो ये अधिवेशन महत्वपूर्ण है। अगला सवाल, पूना समझौता कब हुआ था? तो पूना समझौता उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था। किसके किसके बीच में हुआ था? तो पूना समझौता उन्नीस सौ बत्तीस में गांधी और अंबेडकर के बीच बीच हुआ था। तो सही आंसर ऑप्शन बी, गांधी और अंबेडकर के बीच पूना समझौता उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था। और कहाँ पे हुआ था ये? ये अरवादा जेल में हुआ था। तो गांधी जी इसमें जेल में थे। तो पूना समझौता गांधी और अंबेडकर के बीच उन्नीस सौ बत्तीस में अरवादा जेल में हुआ था। छठा सवाल, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा नगरपालिका विधेयक पारित हुआ? तो नगरपालिका विधेयक किस संविधान संशोधन के द्वारा पारित हुआ है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा नगरपालिका विधेयक पारित किया गया। और नग, नगरपालिका चौहत्तरवां है और पंचायत तिहत्तरवां संशोधन था पंचायत और नगरपालिका चौहत्तरवां से संबंधित है। सातवां सवाल, भारत में पंचायती राज प्रणाली संविधान के किस अनुच्छेद में रखा गया है? तो भारत में पंचायती राज प्रणाली को अनुच्छेद 40 में रखा गया, तो आंसर बी ऑप्शन बी है। अनुच्छेद 40 में भारत में पंचायती राज व्यवस्था को रखा गया और अनुच्छेद 40 किसमें है? जो अनुच्छेद 40 है राज्य के नियुक्ति निर्देशक तत्व के अधीन अनुच्छेद 40 में पंचायती राज की व्याख्या की गई है। अगला सवाल सातवां है, भारत में पंचायती राज प्रणाली संविधान की के किस अनुच्छेद के निर्देश में रखा गया है? तो ऑप्शन बी है, चालीसवां देख लिए। आठवां सवाल, बाडुंग सम्मेलन किसके इतिहास में एक प्रमुख मील का पत्थर था? तो बाडुंग सम्मेलन किसके इतिहास में एक मील का पत्थर था? तो सही आंसर है बाडुंग सम्मेलन गुट निरपेक्ष आंदोलन से संबंधित है। तो बाडुंग सम्मेलन किससे संबंधित था? गुट निरपेक्ष आंदोलन से। गुट निरपेक्ष आंदोलन क्या था? तो सेकेंड विश्व युद्ध के बाद दुनिया दो धुरी में बांट गया था, एक एक अमेरिका के साथ हो गया था और एक रूस, जिसकी अगुवाई रूस कर रहा था। तो, तो भारत किसमें शामिल था? गुट निरपेक्ष। तो किसी में शामिल नहीं रह के तटस्थ रहा था, तो इसी को गुट निरपेक्ष बोला गया था। तो बाडुंग सम्मेलन गुट निरपेक्ष आंदोलन से संबंधित था। और गुट निरपेक्ष आंदोलन के जनक कौन थे? नेहरू, नासिर और टीटो। नौवां सवाल, सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? तो सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 में पारित हुआ, तो सही आंसर है ऑप्शन बी 2005 में सूचना का अधिकार अधिनियम पारित हुआ था। राइट टू इन्फॉर्मेशन 2005 में लागू हुआ था, पारित हुआ था। अगला सवाल, दुनिया की छत यानी रूफ ऑफ द वर्ल्ड किसको बोला जाता है? तो roof roof of the world दुनिया की छत पामीर की पठार को बोला जाता है, यानी इसको एक अन्य में है तिब्बत का पठार या पामीर की पठार। तो दुनिया की छत किसको बोला जाता है? Roof of the world Pamir का पठार पठार या तिब्बत का पठार। और तिब्बत या तिब्बत या पानी पामीर का पठार जो है दुनिया की सबसे ऊंची पठार है। तो सबसे ऊंची पठार पामीर का पठार जिसको दुनिया की छत बोला जाता है। ग्यारहवां सवाल, अराकाना योमा प्रसार उस हिमालय का है जो स्थित है। तो अराकाना योमा प्रसार हिमालय का है जो कि कहाँ पे स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी म्यांमार में। अराकाना योमा म्यांमार में स्थित है जो हिमालय का एक भाग है। अगला सवाल, किस पर्वतीय स्थल को सतपुड़ा की रानी बोला जाता है? तो सतपुड़ा की रानी किस पर्वतीय स्थल को बोला जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पंचमढ़ी। पंचमढ़ी को सतपुड़ा की, की रानी बोला जाता है। तो इस सवाल महत्वपूर्ण है, तो सतपुड़ा की रानी पंचमढ़ी। नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित में से वे पहाड़ियाँ कौन सी हैं जो पूर्व और पश्चिमी घाट को जोड़ती है? तो पूर्वी और पश्चिमी घाट को जोड़ने वाली पहाड़ियाँ कौन है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी नीलगिरी। नीलगिरी की पहाड़ियाँ जो है पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट को जोड़ती है। और नीलगिरी की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी क्या है? दोदा, दोदा बेटा, डोडा बेटा, नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी। नेक्स्ट सवाल, भारत एवं पाकिस्तान के मध्य चलने वाली समझौता एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ से बीच चलती है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच समझौता एक्सप्रेस चलता है। समझौता एक्सप्रेस भारत और पाकिस्तान के बीच चलता है, लेकिन किस शहर से किस शहर के बीच? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, अटारी से लाहौर के बीच। अटारी लाहौर के बीच समझौता एक्सप्रेस चलता है। भारत पाक के बीच एक्सप्रेस चलता है अटारी लाहौर के बीच। अगला सवाल, और सदाए सरहद क्या है? सदाए सरहद भारत बांग्लादेश बस सेवा, ऑप्शन सी है भारत बांग्लादेश विदेश बस सेवा सदाए सरहद और समझौता एक्सप्रेस भारत पाकिस्तान। नेक्स्ट सवाल, बारहवीं पंचवर्षीय योजना में वार्षिक विकास दर का लक्ष्य नौ प्रतिशत से घटकर अंत में कितने परसेंट किया गया था? तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना में वार्षिक विकास दर नौ प्रतिशत से घटा के कितना प्रतिशत किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आठ परसेंट कर दिया गया था। लेकिन बारहवीं पंचवर्षीय योजना में विकास वार्षिक विकास दर नौ परसेंट लक्ष्य रखा गया था, लेकिन बाद में इसका घटा के आठ परसेंट कर दिया गया। अगला सवाल, जेमिनी रॉय ने कला के किस क्षेत्र में नाम कमाया? तो जेमिनी रॉय किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी सी चित्रकला। तो जेमिनी रॉय चित्रकला के क्षेत्र से संबंधित थे और ये सवाल एसएससी में पूछा जा चुका है, जेमिनी रॉय। और ये अगला जो सवाल है, इस सैकड़ों बार किसी भी स्टेट और पीसीएस के एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो हैरी पॉटर सीरीज की पुस्तक के लेखक किसने लिखी? तो हैरी पॉटर सीरीज की पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी जेके रोलिंग। तो हैरी पॉटर सीरीज के पुस्तक के लेखक कौन है? जेके रोलिंग। तो इस सवाल सैकड़ों बार पूछा जा चुका है, तो इस सवाल को मायने में रखिएगा। तो हैरी पॉटर सीरीज की पुस्तक के लेखक जेके रावलिंग। नेक्स्ट, हॉटमेल का सृजन किसने किया था? तो हॉटमेल का सृजन किसने किया था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए साबिर भाटिया। तो हॉटमेल के जनक किस कौन है? हॉटमेल के जनक साबिर भाटिया हैं। और यहाँ एक बिल गेट्स है, तो बिल गेट्स जो है माइक्रोसॉफ्ट के सी के हैं मालिक। अगला सवाल, नगुल ट्रॉम किस देश की मुद्रा है? तो नगुल ट्रॉम किस देश की मुद्रा है? तो इसका सही answer option D Bhutan. Bhutan की राजधानी थिम्पू है और इसकी मुद्रा क्या है? नयु नगुल ट्रॉम। नगुल ट्रॉम भूटान की मुद्रा है। और नेपाल की मुद्रा क्या है? रुपया। और बांग्लादेश की भी मुद्रा क्या है? रुपया है, महत्वपूर्ण है। और श्रीलंका की मुद्रा मुद्रा भी रुपया है, तो ये मायने में रखिएगा। एफएम रेडियो पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन है? दुनिया का पहला देश कौन है जिसने एफएम रेडियो पर बैन किया है? तो एफएम रेडियो बैन करने वाला दुनिया का पहला देश नॉर्वे है। तो सही आंसर ऑप्शन डी नॉर्वे दुनिया का पहला देश है जिसने एफएम रेडियो बैन किया है।
ट्वेंटी टू, दूरसंचार तंत्र के लिए उपयोग में लाई जा रही भारतीय उपग्रह श्रृंखला का क्या नाम है? तो दूरसंचार संचार तंत्र के लिए उपयोग में लाई जा रही भारतीय उपग्रह श्रृंखला का नाम क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर है option D, INSAT. INSAT Bharat दूरसंचार तंत्र के लिए उपयोग में लाई जा रही उपग्रह श्रृंखला है इनसेट। नेक्स्ट सवाल, भारत का पहला पेपरलेस एंड ब्रांच रहित बैंक कौन सा है? तो भारत का पहला पेपरलेस और ब्रांच रहित बैंक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C, DG bank. DG bank ऐसा बैंक है भारत का जो पेपर, भारत का पहला पेपरलेस और ब्रांच रहित बैंक है डीजी बैंक। नेक्स्ट सवाल, किस अर्धसैनिक बल बल में पहली बार महिला बटालियन गठित की गई है? कौन सा पैरामिलिट्री फोर्स, पैरामिलिट्री फोर्स में पहली बार महिला बटालियन गठित की गई है? तो इसका सही आंसर है option B, CRPF. CRPF में पहली बार महिला बटालियन गठित की गई है। तो सवाल पूछा जा सकता है, तो माइंड में रखिएगा, सीआरपीएफ में पहली बार महिला बटालियन गठित किया गया है, तो ऑप्शन बी सही है इसका। अगला सवाल, हाल ही में भारत महिला बैंक का विलय किस बैंक के साथ किया गया है? तो भारत महिला बैंक का किस बैंक में विलय हो गया है? तो इसका सही answer option A, SBI. State Bank of India में भारत महिला बैंक की स्थापना का विलय हो गया है। तो एसबीआई के बारे में, एसबीआई की, की स्थापना कब हुई थी? एसबीआई की स्थापना 1955 में हुई थी और भारत महिला बैंक का एसबीआई में विलय हो गया है। भारत में तेजस श्रेणी की पहली लग्जरी ट्रेन किन श्रेणियों के बीच संचालित है? तो भारत में तेजस श्रेणी की पहली लग्जरी ट्रेन किन दो शहरों के बीच संचालित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, मुंबई और गोवा। तो तेजस श्रेणी की ट्रेन मुंबई और गोवा के बीच चलेगी, तो सही आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट सवाल, हाल ही में भारत के किस राज्य में ने जनवरी दिसंबर को वित्त वर्ष के रूप रूप में बनाने की घोषणा की है? तो हाल ही में भारत के कौन से राज्य ने जनवरी से दिसंबर तक वित्त वर्ष बनाने की घोषणा की है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन डी। कौन कौन है? मध्य प्रदेश और झारखंड राज्य ने जनवरी से दिसंबर को वित्त वर्ष बनाने की घोषणा की है। तो इससे वैसे एक अप्रैल से भारत में वित्त वर्ष शुरू होता है, लेकिन जनवरी से और से दिसंबर तक ही वित्त वर्ष बनाने की घोषणा मध्य प्रदेश और झारखंड ने की थी, लेकिन ये अभी पहल में आया नहीं है, कब तक तक देखा जाए। नेक्स्ट सवाल, देश की पहली डिजिटल गांव अकुदरा किस बैंक द्वारा अंगीकृत है? तो देश का पहली पहला डिजिटल गांव कौन सा है? अकुदरा। तो किस बैंक द्वारा अंगीकृत है? तो इसका सही आंसर है option C, SBI bank. तो देश का पहला डिजिटल गांव कौन सा है? अकुदरा, जो किस बैंक द्वारा अंगीकृत है? तो एसबीआई बैंक के द्वारा, State Bank of India. Next, तुर्कमेनिस्तान की राजधानी कहाँ है? तो तुर्कमेनिस्तान की राजधानी अशेकाबाद है। तो सही answer option C Ashgabat Turkmenistan की राजधानी है। नेक्स्ट सवाल, अफगानिस्तान का राष्ट्र फूल क्या है? तो अफगानिस्तान का राष्ट्र फूल क्या है? टूलिप, ट्यूलिप, टूलिप अफगानिस्तान का राष्ट्र फूल है। तो अब जितने भी सवाल हैं सारे झारखंड से हैं, तो और एक सवाल से कितने जितने भी सवाल बनेंगे तो देखेंगे, इससे एक्स्ट्रा पॉइंट भी देखेंगे। तो देखिए, तो बने रहिए। झारखंड में लोकसभा क्षेत्रों की कुल संख्या कितनी है? झारखंड में लोकसभा क्षेत्रों की कुल संख्या कितनी है? चौदह। तो चौदह है तो कितने इसमें एस टी, एस सी और वो जनरल के कितने हैं? तो, तो अनारक्षित आठ सीटों पर चुनाव लड़ सकते हैं, और एस, और एस टी के लिए पाँच सीट बुक है और एस सी के लिए एक सीट। तो कुल मिलाकर झारखंड में चौदह लोकसभा की सीटें हैं, इसमें आठ अनारक्षित, इसमें कोई भी कास्ट के लड़ सकते हैं, और पाँच पे एस टी कैंडिडेट ही लड़ेंगे और एक पे एस सी कैंडिडेट के लिए रिजर्व है। तो कुल मिलाकर चौदह सीट झारखंड में लोकसभा की है। और राज्यसभा की सीटों की संख्या कितनी है? राज्यसभा की छः सीटों की संख्या है और विधानसभा की, विधानसभा की टोटल बेरासी है। और अगर पूछे निर्वाचित, निर्वाचित बोले तो इक्यासी और एक मनोनीत होता है, टोटल बेरासी है। सवाल जिस टाइप के पूछे उस टाइप का आंसर दीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन से अनुसूचित जनजाति यानी एसटी आरक्षित विधानसभा क्षेत्र नहीं है? तो आरक्षित विधानसभा क्षेत्र नहीं है तो इसका सही आंसर हो जाएगा देवघर। देवघर रिजर्व क्षेत्र नहीं है तो देवघर विधानसभा रिजर्व नहीं है। इसके बाद लातेहार, सिमडेगा और खूंटी रिजर्व लोकसभा की सीट है, इसमें रिजर्व कैंडिडेट ही चुनाव लड़ सकते हैं, तो देवघर अनारक्षित सीट है। थर्टी थ्री, लातेहार जिला का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो लातेहार जिले का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो सही आंसर हो जाएगा छत्तीस सौ इक्यावन किलोमीटर स्क्वायर। तो लातेहार जिला का भौगोलिक क्षेत्रफल छत्तीस सौ इक्यावन किलोमीटर स्क्वायर है। बरहेट घाटी झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से किस जिले में स्थित है? तो बरहेट घाटी है तो झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए साहिबगंज। तो बरहेट घाटी साहिबगंज जिले में स्थित है। नेक्स्ट, किस वर्ष में लोहरदगा को जिले का दर्जा मिला? तो लोहरदगा जिले का गठन कब हुआ? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिरासी। लोहरदगा का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ तिरासी में। नेक्स्ट, और लोहरदगा किस प्रमंडल के अधीन है? ये आपका काम है, इसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए लोहरदगा किस प्रमंडल के अधीन है। निम्नलिखित में से किन दो राज्यों के साथ झारखंड अपनी पश्चिमी सीमा साझा करती है? तो झारखंड कौन सी दो राज्यों के साथ पश्चिमी सीमा साझा करती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कौन से दो राज्य के जिसके साथ पश्चिमी सीमा साझा करती है? पश्चिमी देख लीजिएगा, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। तो उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़, तो आपको एक बार झारखंड का मैप माइंड रिमाइंड करा देते हैं। मान ली ये अपना झारखंड हो गया, तो झारखंड के उत्तर में कौन है? उत्तर में बिहार है। और झारखंड के पूर्व में कौन है? पश्चिम बंगाल है। और दक्षिण में दक्षिण में कौन है? दक्षिण में उड़ीसा है। और पश्चिम में पश्चिम में कौन है? उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। तो झारखंड का और इसके अलावा झारखंड कौन सा जिला उत्तर प्रदेश को छूता है? तो गढ़वा जिला झारखंड के उत्तर प्रदेश जिला को छूता है। अगला सवाल, निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला किसी भी पड़ोसी राज्य के साथ अपनी सीमा नहीं बनाता है? तो कौन सा ऐसा जिला है जो किसी भी पड़ोसी राज्य को नहीं पर छूती है? तो इसका सही आंसर है खूंटी। खूंटी ऐसा जिला है जो किसी राज्य के साथ नहीं लगा हुआ है, तो ऑप्शन ए है खूंटी। और खूंटी जिला को रांची से काट के अलग किया गया है। थर्टी एट, केसो अक्टो गुरियो और गुखाना नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो केसो अटको गुरियो और गुखाना नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए बराकर नदी की सहायक नदी केसो अटको गुरियो और गुखाना नदी। थर्टी नाइन, जामताड़ा झारखंड का एक जिला है जिसे किस जिले से अलग करके बनाया गया है? तो झारखंड जामताड़ा को किस जिले से अलग करके बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए दुमका। दुमका को अलग करके जामताड़ा बनाया गया है। तो जामताड़ा जिला का निर्माण दुमका जिले को काट के किया गया है। फोर्टी, झारखंड सरकार ने किसानों की आय को दुगुना करने का लक्ष्य रखा है, तो इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए निर्धारित समय सीमा किस वर्ष तक रखी गई है? तो किसानों की आय दुगुना करने का लक्ष्य झारखंड सरकार ने किस वर्ष तक रखी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए दो हज़ार बाईस। और और झारखंड सरकार ही नहीं, भारत सरकार ने भी किसानों की आय दुगुना करने का लक्ष्य लक्ष्य दो हज़ार बाईस तक रखा है। तो इस सवाल महत्वपूर्ण है, आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो झारखंड और भारत सरकार ने किसानों की आय को दुगुना करने का लक्ष्य दो हज़ार बाईस तक रखा है। Forty one, J H A S C O L A M P F का गठन किस वर्ष किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिरसठ। इसका फुल फॉर्म आप गूगल में सर्च कर लीजिएगा। Forty two, D D U G J Y का पूर्ण नाम क्या है? तो D D U G J Y का पूर्ण नाम क्या है? क्योंकि ये योजना चल रही है तो आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है, देख लीजिए इसका नाम क्या है, दीनदयाल उपाध्याय ज्ञान ग्राम ज्योति योजना। तो D D U J Deendayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana. तो D D U G J Y का पूरा नाम दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना है। नेक्स्ट सवाल, हुंडरू जलप्रपात जल का प्रवाह किस नदी से है? तो हुंडरू जलप्रपात किस नदी पे बना है? तो इसका सही आंसर है स्वर्णरेखा। तो हुंडरू जलप्रपात स्वर्णरेखा नदी से बिलोंग कर रही है। फोर्टी फाइव, जुबली पार्क किस शहर में स्थित है? तो जुबली पार्क किस शहर में स्थित है? तो सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जमशेदपुर में। तो जुबली पार्क जमशेदपुर में स्थित है। सेंद्रा क्या है? तो सेंद्रा क्या है तो इसके बारे में देख लीजिए कि न्यूज में हमेशा चर्चा में रहता है। तो सेंद्रा क्या है? वार्षिक सामूहिक शिकार, तो जनजातियों का वार्षिक सामूहिक शिकार है सेंद्रा। फोर्टी सेवन, टुसु महोत्सव निम्नलिखित त्योहारों में से किसके साथ मनाया जाता है? तो टुसु टुसु महोत्सव किस त्यौहार के साथ मिला के मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मकर संक्रांति। तो मकर संक्रांति जनवरी के महीने में मनाया जाता है, तो उसी के साथ मिला के ठुकू टुसु महोत्सव मनाया जाता है। और टुसु महोत्सव जो है जनजातियों का एक प्रमुख त्यौहार है। Forty eight, the grammatical construction of the of of the Ho language का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? तो the grammatical construction of the Ho language का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अठारह सौ चालीस। अठारह सौ चालीस में the grammatical construction of the Ho language का प्रकाशन हुआ था। इसको की गुफाएं कहाँ पे स्थित है? तो इसको की गुफाएं हजारीबाग में इसको नामक स्थान पे स्थित है। तो सही आंसर ऑप्शन ए, इसको की गुफाएं हजारीबाग में स्थित है। फिफ्टी, तो किस जनजाति में ग्राम के मुखिया को मुकदम बोला जाता है? तो किस जनजाति में ग्राम गांव के मुखिया को मुकदम बोला जाता है? तो इसका सही आंसर है बेगा। बेगा जनजाति में गांव के मुखिया को मुकदम बोला जाता है। फिफ्टी वन, अल्लाह उदल किस जनजाति के नायक नायक थे? तो अल्लाह उदल किस जनजाति के नायक व्यक्तित्व हैं? तो अल्लाह उदल किस जनजाति से संबंधित है? तो सही आंसर बंजारी। अल्लाह उदल बंजारा जनजाति से संबंधित है। जो बंजारा जनजाति जो है एक जिससे संबंध अल्लाह उदल है। फिफ्टी टू, बथुड़ी जनजाति को किस नाम से भी जाना जाता है? तो बथुड़ी जनजाति को किस नाम से भी जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इसको बथुड़ी जनजाति को भूमिज के नाम से भी जाना जाता है। तो सही आंसर ऑप्शन है भूमिज के नाम से भी बथुड़ी जनजाति जाना जाता है। शाहपुर किला, शाहपुर का किला किसके द्वारा बनाया गया था? तो शाहपुर का किला जो है गोपाल राव के द्वारा बनाया गया था। तो सही आंसर ऑप्शन है गोपाल राव के द्वारा शाहपुर के किला का निर्माण किया गया था। नेक्स्ट, झारखंड के बसे एक लौते एंग्लो इंडियन गांव गांव का नाम क्या है? तो झारखंड में एक एंग्लो इंडियन गांव है, इसका क्या नाम है? तो इसका नाम है मैक्स मैक्सुलकीगंज। तो सही आंसर ऑप्शन ए, झारखंड का एकमात्र एंग्लो इंडियन गांव कौन सा है? मैक्सुलकीगंज। तो ऑप्शन ए इसका सही है। वाद्य यंत्र थाला किसके द्वारा तैयार किया जाता है? वाद्य यंत्र है एक थाला जो किसके द्वारा तैयार किया जाता है? वो जो कांसा के द्वारा निर्माण होता है। तो थाला का निर्माण कांसा से होता है। तो सही आंसर ऑप्शन ए सही है।
अगला सवाल, दशहरा में निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य शिक्षक और छात्र दोनों के द्वारा साथ किया जाता है? तो दशहरा में कौन सा डांस है जो टीचर और स्टूडेंट दोनों एक साथ मिलकर करते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दंसई। दसई दंसई डांस दशहरा में किया जाता है, स्टूडेंट और टीचर मिलकर करते हैं। 57, ढाका, मेमन सिंह और कोलकाता के क्रांतिकारी किस स्थान पर छुपकर गुप्त प्रचार करते थे? तो ढाका, मेमन सिंह और कोलकाता के क्रांतिकारी किस स्थान पर छुप के गुप्त प्रचार करते थे? तो सही आंसर है ऑप्शन ए जमशेदपुर में ढाका के निवासी थे मेमन सिंह और कोलकाता के क्रांतिकारी छुप छुप के प्रचार करते थे जमशेदपुर में। तो सही आंसर ऑप्शन ए। 58, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 26 अगस्त 1942 को देवघर में चली गोली में शहीद होने वाले व्यक्ति में कौन थे? तो भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था, लेकिन देवघर में 26 अगस्त 1942 को इस अवसर पर एक गोली चली थी। तो इस गोली कांड में कौन सा शहीद हुआ था? तो इसका सही आंसर है अशरफी लाल। अशरफी लाल भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान देवघर गोलीकांड में शहीद हुए थे। तो सही आंसर ऑप्शन ए। नेक्स्ट, मुगल बादशाह अकबर ने किस सेनापति के नेतृत्व में मुगल सेना ने अठारह पंद्रह सौ पचासी में छोटा नागपुर खास के नागवंशी शासक मधुकरण शाह पर आक्रमण किया और उसे हराया तथा उसे मुगलों की अधीनस्था स्वीकार की? तो मुगल के कौन सा सेनापति था जिसने पंद्रह सौ पचासी में छोटा नागपुर खास के नागवंशी राजा कौन था? मधुकरण शाह, उसको हराया और उसे मुगलों की अधीनस्थता स्वीकार करवाया। तो इसका सेनापति, मुगल सेनापति कौन था? ऑप्शन ए सही है, शाहबाज खान केम्बू। और अकबर का मुख्य सेनापति कौन था? अकबर का मुख्य सेनापति मान सिंह था। एक्स्ट्रा सवाल है। बुलू इमाम किस जनजाति लोक कला से संबंधित है? तो बुलू इमाम किस जनजाति लोक कला से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सोहराय और कोहबर। तो कोहराय, सोहराय और कोहबर जनजाति कला से बुलू इमाम संबंधित है। और, और आजकल जैसे एक और ट्रेंड सवाल पूछने का चलाया है, तो जो प्रसिद्ध व्यक्ति है वो किस जिले के निवासी है? तो बुलू इमाम हजारीबाग के निवासी हैं। तो बुलू इमाम कहाँ के निवासी हैं? हजारीबाग में। और एक इतिहासकार भी हैं और इस सोहराय और कोहबर कला के जानकार भी है। तो इसके बारे में इतना मायने में रखिएगा। तो बुलू इमाम, इमाम हजारीबाग से संबंधित है। अगला सवाल, झारखंड में राज्य बनने के बाद झारखंड के छह मुख्यमंत्री में से उनमें से कितने भारतीय जनता पार्टी से थे? तो झारखंड का निर्माण पंद्रह नवंबर 2000 को हुआ। उसके बाद झारखंड में अब तक छः, टोटल छः मुख्यमंत्री हो चुके हैं। इसमें कितने मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी से हुए यानी बीजेपी से? तो बीजेपी से तीन मुख्यमंत्री हो चुके हैं। कौन कौन है? सर्वप्रथम बाबूलाल मरांडी हुए, उसमें बीजेपी के थे। उसके बाद अर्जुन मुंडा और वर्तमान मुख्यमंत्री रघुवर दास जो बीजेपी से हैं। बीजेपी से तीन हुए।
और दो मुख्यमंत्री झारखंड मुक्ति मोर्चा से हुए, कौन कौन? हेमंत सोरेन और शिबू सोरेन। और एक मुख्यमंत्री निर्दलीय हुए हैं, कौन थे? मधु कोड़ा। तो इस सवाल से इतनी जानकारी मिलती है। अगला सवाल, झारखंड के पहले मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी किस राजनीतिक दल के थे? तो इस सवाल Jharkhandpolice में पूछा जा चुका है। तो झारखंड के पहले मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी थे, तो उस समय किस पार्टी से संबंधित थे? तो उस पार्टी से उस समय भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी से संबंधित थे। और अभी बाबूलाल मरांडी ने बीजेपी से अलग होकर एक पार्टी का निर्माण किया है, उसका क्या नाम है? झारखंड विकास मोर्चा। और ये भी सवाल पूछा जा चुका है, दोनों सवाल। और एक और सवाल ये जेपीएससी में पूछा गया है, तो बाबूलाल मरांडी जब पहली बार मुख्यमंत्री बने तो ये कहाँ के विधायक थे? तो सही आंसर हो जाएगा रामगढ़। अगला सवाल, झारखंड में कितनी विधानसभा सीटें हैं? तो झारखंड झारखंड में विधानसभा सीटों की संख्या निर्वाचित सवाल के ऑप्शन के अनुसार निर्वाचित है, तो झारखंड में टोटल विधानसभा सीटों की संख्या बेरासी है। अगर निर्वाचित पूछे तो इक्यासी होगा, निर्वाचित इक्यासी होता है। इसके अलावा एक मनोनीत तो एंग्लो इंडियन होता है, तो टोटल बेरासी हो जाता है। लेकिन ऑप्शन के अनुसार इक्यासी यानी निर्वाचित पूछा गया है, तो झारखंड में कितनी निर्वाचित सीटें हैं? इक्यासी। अगर टोटल पूछे तो बेरासी, इसको दिमाग माइंड में रखते हुए आंसर दीजिएगा। सिक्सटी फोर, निम्नलिखित राजनीतिक दलों में से कौन सा दल जो कभी झारखंड राज्य में सत्ता में नहीं आया है? तो, तो झारखंड राज्य में सत्ता में कौन कौन सा दल आ चुका है देख लेते हैं। पहले बीजेपी आ चुका है और झारखंड मुक्ति मोर्चा आ चुका है और निर्दलीय भी आ चुके हैं। तो ऑप्शन के अनुसार कांग्रेस अभी तक झारखंड में सच्चा सत्ता में लीड रूप से नहीं आया है, हालांकि सहयोगी रूप में मंत्री रहे हैं, लेकिन मुख्यमंत्री झार कांग्रेस के नहीं हुए हैं। तो सही आंसर हो जाएगा कौन सा दल झारखंड में सत्ता में नहीं आया है तो कांग्रेस। बाकी पर झारखंड बीजेपी, जेएमएम और निर्दलीय आ चुके हैं। सिक्सटी फाइव, अगला सवाल, झारखंड के वर्तमान राजभवन का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो झारखंड के वर्तमान राजभवन का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ इकतीस में। तो झारखंड के वर्तमान राजभवन का निर्माण उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था। सिक्सटी सेवन, झारखंड के राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने घोषणा की कि वह रांची के निम्नलिखित स्थानों द्वारा आयोजित दृष्टि यानी नेत्र कार्यक्रम में अपनी नेत्र को दान करेंगे। तो द्रौपदी मुर्मू ने नेत्रदान की घोषणा की है, तो किस अस्पताल को देगी, किस अस्पताल में घोषणा की है? तो सही आंसर हो जाएगा कश्यप मेमोरियल आई हॉस्पिटल। तो कश्यप मेमोरियल आई हॉस्पिटल में द्रौपदी मुर्मू ने घोषणा की थी कि वे नेत्रदान करेंगे। सिक्सटी एट, झारखंड में पहली बार राष्ट्रपति शासन किस वर्ष लागू था? तो झारखंड में पहली बार राष्ट्रपति शासन दो हज़ार नौ में लगा था। तो उन्नीस जनवरी दो हज़ार नौ में झारखंड में पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा था। तो सही आंसर ऑप्शन ए। और झारखंड में अभी तक राष्ट्रपति शासन कितनी बार लग चुका है? तो झारखंड में अभी तक राष्ट्रपति शासन तीन बार लग चुका है। कब कब लगा है? तो पहली बार उन्नीस जनवरी दो हज़ार नौ में लगा था, दूसरी बार जून दो हज़ार दस में लगा, उसके बाद दो हज़ार तेरह में लगा था। नेक्स्ट सवाल, कोडरमा हजारीबाग औद्योगिक क्षेत्र किस खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो कोडरमा हजारीबाग औद्योगिक क्षेत्र किस खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अबरख। अबरख के लिए कोडरमा और हजारीबाग औद्योगिक क्षेत्र प्रसिद्ध है। दामोदर घाटी निगम की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो दा, दामोदर दामोदर घाटी निगम की स्थापना उन्नीस नाइनटीन फोर्टी एट यानी उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई थी। तो दामोदर घाटी यानी डीवीसी की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई थी। और डीवीसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? डीवीसी का हेडक्वार्टर कोलकाता है। और डी दामोदर घाटी निगम के अंतर्गत आठ बांध और एक अवरोधक बांध बनवाया गया है। अवरोधक बांध कौन सा है? दुर्गापुर अवरोधक बांध। तो ये थे नौवां सेट से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सवाल जो आने वाले एग्जाम में जेएसएससी के विभिन्न एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो thanks for watching, keep preparation.